दुर्घटनागरस्त डॉर्नियर विमान के मलवे का पता चला तमिल्नाडू में सिरकाजी के निकट समंदर में मलवे का पता चला नौसेना की पंडूबी सिंदुधवच और सागर निधी को घटना इस्तल के लिए रवाना किया गया नियमित समुद्री निगरानी उडान पर निकला विमान आठ जून को तमिल्नाडू के तठी अक्षेत्र के पास लापता हो गया था शाहजापूर मामले में CBI जांच की मांग सरकार ने आतेंकोवाद के खिलाब जीरो टोलरेंस की नीती पर दोहराई प्रतिबद्धता रक्षामंत्री मनोहर परिकर्ण कहा देश की सुरक्षा के साथ नहीं होगा कोई समझोता रक्षामंत्री जायपूर में सीमा सुरक्षा से जुड़ी चुनोतियों और उनके हल विशय पर आयोजित समारों को कर रहे थे संबोधे सूचना और प्रसारिन राजी मंत्री राजी वर्धन सिंग राठोर ने जायपूर में आयोजित कारिकरम में कहा भारत सभी देशों के साथ चाहता है अच्छे रिष्टे खास तोर पर बड़ोसी देशों के साथ भारत बहतर रिष्टों की तरफ तेजी से बढ़ रहा है आगे राठोर ने कहा दूसरों पर की छड़ उचालने से पहले अपने गिरेबा में जहांके पाकिस्तान काली कट हवाई अड़े पर जड़ब के मामले में CISF के चार जवान गिरफतार केरल के कोजी कोट में 10 जून को हुई थी CISF जवानों और भारती विमान पत्तन प्राधिकरण के अधिकारियों के बीच जड़ब हवाई अड़े की संपत्ति को नुकसान पहुचाने के सिलसिले में हुई गिरफतारी इस संगर्ष में एक जवान की मौत हो गई थी सारक देशों के बीच बेहतर यातायाद संपर्क पर जूर संस्तागत तंत्र बनाने के लिए भारत बांगलादेश भूटान और नेपाल के बीच कल होंगे समझोते पर हस्ताक्षर वहनों के आवजाही को सुगम बनाने के लिए मोटर वहन समझोते पर होगा स्ताक्षर परियुहन मंत्री नितिन गट करी कर रहे हैं भूटान का दोरा देश के विभिन हिस्सों में बारिश ने दिलाई गर्मी से फिलाल रहत मुंबई में लगातार बारिश से मौसम हुआ सुहाना लेकिन निचले इलाकों में पानी भरने से लोगों की बढ़ी दिक्कत करनाटक महराश्ट्र, उत्तर प्रदेश, मध्यप्रदेश और राजधानी दिल्ली समेट विभिन हिस्सों में बारिश के बाद मौसम सुहाना असम में बाल के इस्तिती से निपटने में जूटी एजिंसियां, 15 जिलों के 600 से अधिक गाउं बाल की चपेट में 3,17,000 से अधिक लोग प्रभावित, निमतिया घाट और धुबरी में ब्रह्म पुत्र और बार पेटा में बेकी नदी खत्रे के निशान से उपर तिनसुकिया, सोनितपूर और ग्वालपाड़ा जिलों में 11 राहत शिविर इस्तापिर योग दिवस की तयारियां तेज, अंतराष्ट्रिय योग दिवस के आयोजन से पहले योग गुरु बाबा रामदेव के निर्थितु में दिल्ली में अभ्यास शिविर का आयोजन हजारों की संख्या में लोग योग अभ्यास करने पहुंचे, दिल्ली पुलिस ने 21 जून के कारिकरम के मदिनजर, राजपत और आसपास की सड़कों के लिए यातायात मार्ग बदले जाने के बारे में जारी की एडवाईजरी कल से बदल जाएगा ततकाल टिकट बुकिंग का समय एसी दरजे के लिए सुबह 10 बजे से और 9 एसी दरजे के लिए सुबह 11 बजे से शुरू होगी टिकट बुकिंग रेलवे ने बुकिंग वेब साइट और टिकट खिड़कियों पर भूच कम करने के लिए उठाया कदम अभी ततकाल के तहट टिकट बुकिंग यातरा से एक दिन पहले सुबह 10 बजे शुरू होती है भारत बांगलादेश के बीच बारिश से प्रभावित एक मात्र टेस्ट मैच ड्रॉ फातुला मैदान पर खेले गए मैच में भारत ने पहली पारी में 6 विकेट पर 462 रन बनाए बांगलादेश ने पहली पारी में 256 जब की दूसरी पारी में बिना विकेट खोए 23 रन बनाए फिर की गैंत बाज हरभजन सिंग की टेस्ट मैच में धमा के दार वापसी लंबे समय बाद लोटे टर्मिनेटर ने बांगलादेश के खिलाप एक मात्र टेस्ट मैच में ही बनाया नया की रितिमान बाजी ने अकरम के 414 विकेट का रिकॉर्ड तोड़ा 416 विकेट के साथ टेस्ट क्रिकेट में सबसे अधिक विकेट लेने वाले दुनिया के 95 खिलाडी बने टेस्ट क्रिकेट रैंकिंग में भारत को जटका ICC टेस्ट रैंकिंग में चोथे इस्तान पर लोड़का भारत बांगलादेश के खिलाब फातुला में एक मात्र टेस्ट मेस ड्रॉ होने के बाद भारती क्रिकेट टीम तीसरे से चोथे स्थान पर खिसकी भारत इंगलेंड और पाकिस्तान के बराबर अंक लेकिन दश्मलव की गणना के आधार पर भारत रैंकिंग में अन्य दोनों टीमों से आगे भारत के रोहन बोपन्ना और रोमानिया की फ्लोरिन मर्जिया की चौथी वर्यत अप्राप्त जोडी ने स्टडगार्ड ओपन टैनिस टूर्णामेंट का खिताब जीता खिताबी मुकाबले में वोपन्ना और मर्जिया ने तीसरी वर्यत अपराप्त ब्राजील के ब्रूनो सोरेस और आस्ट्रिया के अलेक्जेंडर पेया की जोड़ी को दीशिकस्त